ओके, good morning students, आज हम लोग एक नया चाप्टर स्टार्ट कर रहे हैं आपकी विकॉम इंटरेंस का, which is rectification of errors, ये चाप्टर हम कह सकते हैं important इस sense में कि आपको इसका एक नएक सवाल तो जरूर से मिल जाएगा अपने examination के अंदर, ठीक हैं, तो आपको ensure ये करना है, आपको ensure ये करना है, कि आप chapter by chapter अपनी preparations करें, देखें, आपके पास में एक pattern होना चाहिए, एक well defined mindset होना चाहिए, कि आपको कौन-कौन सी चीज़ें prepare करनी हैं, और आज आपने क्या पढ़ा, कितनी तैयारी की, उसको किस तरीके से आप practice कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में ए तरीक है, सो इस तरीके से हम लोग topic बाट topic अपनी पढ़ाय ले करके चल रहे हैं, आज हमने pick up किया है rectification of errors, almost एक जो important portion है अपना आज की class में खतम हो जाएगा, next class में इसके कुछ दो-तीन सवाल भी आपको practice करवाएंगे, और फिर एक नया chapter हम आपको start करवाएंगे, जो कि ह अब आपको कि हमने लिख रहा है, विच इस BRS, Bank Reconciliation Statement, ठेक है, तो यह अपना, ओके, I am sorry, yes, अभी आप लोगो को voice नहीं आ रही थी, अब आ रही होगी voice, जो students उनलोगो voice नहीं आ रही थी सी पहले, अब आ रही होगी voice, अब आ रही है ठीक है अब आरी होगी voice ठीक है चरिए तो हम आपसे यह कह रहे थे कि आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं with rectification of errors और इससे पहले भी आपसे यह कह रहे थे कि हम लोग topic by topic चीज़ों को pick up करके चलते हैं इसमें क्या होता है कि daily हम एक topic आपके लिए pick up करते हैं जिससे हम सोचते हैं कि आपको उसके बारे में पढ़ाएंगे और फिर उसके कुछ questions को हम लोग practice करें ताकि एक clarity हम लोग के mind में ये हो जाए कि आज हम लोगों ने आखिर क्या पढ़ा ठीक है आपके लिए हम बताएं कैसे करके एक pattern त्यार करते हैं हमने past year के papers को study किया और उसमें से हमने कुछ chapters को pick out कर लिया कि अच्छा इन chapters से तो पूसता ही है हाला कि syllabus तो कुछ भी हो सकता है बट कुछ chapters हैं जिनमें से एक नएक सवाल तो पूछी लेता है तो उन chapters को हमने pick up कर लिया और उसी के हिसाब से हम लोग के preparations भी चल लिए है ठीक है तो आज जो हमने chapter pick up किया है that is rectification of errors और इसी के ओपर हम लोग questions करेंगे हाँ आपको बताएं हम आपको concept हो सकता है आज की class में सिर्फ half hour या 45 minutes सिखाएं लेकिन 45 minutes तक हम लोग सिर्फ और सिर्फ questions की ये practice करेंगे ठीक है तो अब हम लोग start करेंगे अपना chapter rectification of errors इसके हम आपको बहुत जादा subjective questions नहीं कराएंगे जिसके अंदर में आप लोग rectification वाली entry पास करते थे वो नहीं करने वाले हैं हम लोग हम लोग इस chapter में क्या करने वाले हैं कुछ classifications of errors होते हैं like there are principle errors of principle there is compensating error there is error of commission या omission तो इन errors के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं because आपके mcq में और specifically आपके entrance examination में यही चीज ज़्यादा पूसता है so यह हम लोग का आज का topic होने वाला है next class में हाला कि हम आपको एक दो full-fledged questions भी करवाएंगे तो तयार हैं आप लोग so start करते हैं start करते हैं देखी सुने ध्यान से जब हमारे books of accounts में कोई गलती हो जाए जब हमारे books of accounts में कोई गलती हो जाए तो हम लोग यह नहीं कर सकते हैं कि उसको cut कर दीजे और cut करने के बाद फिर उसको सही कर लीजे उसको cut करके सही करना कभी भी एक option नहीं होता है जैसे say for example say for example अगर हमने cash sales की यह हजार उपए की अगर हमने cash sales की यह हजार उपए की और इसकी entry हमने cash account debit to sales account hundred rupees करके कर दी तो अगर हमें इसको rectify करना है हमें इसको ठीक करना है तो यह बताईए कि यह option नहीं हो सकता last make zero जोड़ दे अगर हमको इसको बस ठीक ही करना है तो last make zero add कर देता है तो क्या दिक्कत हो जाएगी क्यों हम लोग ऐसा एक chapter पढ़ें जिसमें हम यह सीखें कि नहीं इसको rectify करने के लिए एक अलग entry pass करनी चाहिए यह तरीका बिलकुल भी ठीक नहीं है और हमें इसको rectify करने के लिए एक अलग entry pass करनी चाहिए और अगर 900 रुपे से हमने कम लिखा है आप देख सकते हैं लिखना था 1000 से 900 रुपे से कम लिखे हैं तो वापस से हमको cash account debit to sales account 900 रुपए वापस से लिख देने चाहिए लेकिन ये नहीं करना चाहिए कि last में 0 जोड़ करके ठीक कर दें ये इसके rectification का तरीका होना चाहिए ना कि ये कि last में 0 जोड़ दीजे तो ठीक हो जाएगा या cut करके इसको वापस से लिख दीजे क्यों यही सही तरीका है वो रुपर वाले तरीका सही नहीं है because all calculations are already made on the wrong amount देखें हम आपको इसके पीछे का हम सारी calculation बदल सकते हैं लेकिन हम आपको इसके पीछे का नहीं ऐसा भी नहीं कि they affect the balance sheet इसके पीछे कहां आपको main reason बताते हैं हर एक गलती balance sheet को affect कर ऐसा भी ज़रूर नहीं है लेकिन आपको इसके पीछे का main reason बताते है इसके पीछे का main reason ये है कि हमारे books of accounts books erase या ऐसा करने से authenticity, yes very good Swada has answered it correctly Swada has answered the correct answer हम अपने books की authenticity को change नहीं कर सकते लोग हमारे accounts को ये देख करके विश्वास करते हैं कि उसमें जो भी लिखा है वो सही लिखा है और सही sources से लिखा गया है अगर इस तरीके से cut करके हम उसके उपर कुछ भी लिखने लगे तो कोई भी accountant या कोई भी person उसके उपर cut करके कुछ भी लिख देगा और फिर कहेगा कि अच्छा ठीक है ये तो हमने correction किया था ठीक है जैसे आप लिख करके गए say for example पांच हजार बाद में आकर कोई उसको लिख करके चला गया चार हजार आपको तो मालूमी नहीं चलेगा कि वो correction आपने किया है या उसने किया है तो corrections allowed नहीं होते हैं books of accounts को बहुत ध्यान से prepare किया जाता है अगर आप उसी के अंदर में cutting कर रहे हैं इसका मितलब कि वो सही है या गलत है वो सही इनसान ने किया या गलत इनसान ने किया वो कोई नहीं बता पाएगा और साथी साथ हम लोग को दूसरा एक reason इसका ये हो सकता है कि हम लोग के सामने ये गलती कई बार तब आती है जब हमारे final accounts तयार हो चुके होते है एक और जो उपर आपने लिखा था कि all calculations are made इसके जगह हम कह सकते हैं कि हमारे final accounts कई बार तयार हो चुके होते हैं तो हम उन final accounts को change न करें या उन final accounts में बहुत ज़्यादा changes न करने पड़े इस वज़े से भी इस तरीके से rectification entry pass करते हैं बट जो इसका main reason है हम वही कहींगे कि it is just to ensure कि जो हमारे books of accounts है उनकी authenticity बनी रहे उनके अंदर में ऐसा न हो कि कभी भी कोई कह सके कि आपकी accounts तो आज ये हैं कल कुछ और हो जाएंगे नहीं accounts वही रहेंगे अगर कुछ गलत है तो उसके लिए further हम rectification करेंगे उसी में बदलाव नहीं कर देंगे चलो आगे बढ़ते हैं ये तो एक concept समझाने लिए था अब देखो हम गलतियां कई बार कई अलग अलग stages में कर सकते हैं जब हम अपने entries को record कर रहे हैं तो कई अलग-अलग stages में गलतियां हो सकती है सबसे पहला हम सबसे पहला हम I'm sorry I'm sorry students एक minute वेट करिएगा हम ये silent करना भूल गयता है mobile चलिए सबसे पहली गलति हम तब कर सकते हैं जब हम entry को record कर रहे हैं ठीक है तो गलतियां अलग-अलग stages में हो सकती है देखे कब-कब हो सकती है When we are in the recording stage of the transaction जब हम किसी भी transaction को record कर रहे हैं तब गलति कर सकते हैं Number 2 When we are posting the entries in the ledger जब हम किसी entry को post कर रहे हैं तब गलति हो सकती है Number 3 When we are balancing the ledger जब हम ledgers की balancing करते हैं उससे में हम उसका amount ज़ादा या कम ले सकते हैं अब इसमें ये कौन-कौन सी गलतिया हो सकती है इसके उपर भी हम आएंगे And Number 4 जब हम trial balance प्रिपेर कर रहे हैं हो सकता है उससे में जो सही amount हमें carry forward करना था trial balance में वो हमने carry forward नहीं किया तो हमने गलत लिख दिया या फिर हमने गलत book में लिख दिया या हमने लिखा ही नहीं मतलब लिखने में कोई गलती हो गई या तो फिर ledger में posting में गलती हो गई ledger से जब हम trial balance में ले जा रहे थे तब गलती हो गई किसी भी stage में हमारी mistake हो सकती है ठीक है अब हम अपने main discussion पर आते हैं कि कौन कौन से type of mistakes हो सकते है तो 4 types of mistakes आपको पढ़ने है यही आप से MCQ में पूछा जाता है तो हम सीधे इसी topic के उपर जम कर रहे है ठीक है 4 types of mistakes है जो कि आपको पढ़ने है एक है error of principle error of commission error of omission in compensating errors 4 type के errors आपको पढ़ने है यही आपके MCQ के लिए ज़्यादा important है हम अपने आपको exam के साब से तुड़ा restrict कर रहे है जो ज़्यादा relevant है उसी के पर ज़्यादा focus से discussion कर रहे है तो आपको 4 type के errors के बारे में पढ़ना है error of principle error of omission error of commission और compensating errors अब यह error of principle क्या होता है सबसे पहले इसके बारे में हम लोग जानते है सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि error of principle क्या होता है अब देखे error of principle क्या होता है जब हम किसी कोई principle वाला error कर रहे है अच्छा principle वाले error का मतलब क्या जब हम अपने accounting principle को सही से follow नहीं कर रहे है अच्छा accounting principle क्या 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 क्यते है जैसे accrual के principles है जैसे आपका matching concept है जैसे हम लोग कहते है कि capital expenditure है तो उसको revenue नहीं मानना चाहिए matching concept जिसको कि हम लोग कहते है तो all this is a part of क्या all this is a part of your principles अगर आप अपने principle को सही तरीके से follow नहीं कर रहे हैं तो फिर it will be called as an error of principle मतलब आपने अगर capital expenditure को revenue expenditure माल लिया आपने revenue को capital माल लिया या फिर say for example आपने accrual concept को follow नहीं किया तो ऐसे कोई सी भी अगर आप गलती कर रहे हैं तो उसे हम लोग error of principle कहते हैं इसको हम लोग अपने examples के दुरू बाद में और भी समझेंगे जैसे एक छोटे छोटे example हम आपको लेते हैं आप बताइएगा सिर्फ इतना classify करके कि हम जो खर्चे कह रहे हैं वो एक capital expenditure है या revenue expenditure है आप सिर्फ इतना बताईएगा कि हम जो खर्चे कह रहे हैं वो एक capital expenditure है या एक revenue expenditure है wages paid ये capital expenditure है या revenue expenditure है wages paid ये capital है या revenue है yes ये revenue expenditure है अच्छा अगर हम कहें अगर हम कहें wages paid for construction of a building wages paid for construction of a building अगर building बनाने के लिए हम wage दे रहे हैं तो वो building का ही खर्चा हुआ तो इससे हम कहेंगे capital expenditure ठीक है this will be called as capital expenditure just a minute okay I am sorry student से call continuously आ रहा था तो इस वजय से उसको handle करना आ प्रा तो this is capital expenditure yes very good next एक और question का जवाब दीजाएं say for example you have spent any amount या फिर you have done overhauling overall overhauling का मतलब होता है आपने उसको कुछ बनाने अनने के उपर में खर्च किया ठीक्टा करने के उपर खर्च किया आपने overall overhauling कराई ये second hand goods की आपने second hand car खरीदी और उसके उपर में आपने कुछ overhauling कराई ताकि आप उसको यूज कर सकें तो फिर ये क्या कहा जाएगा capital expenditure या revenue expenditure overhauling of second hand goods शिवांश ने सही जवाब दिया है बाकी सबका जवाब गलत है जब आप second hand goods purchase करते और उसके उपर में कुछ बनाने का खर्च करते है तो उसे भी हम capital expenditure ही मानते है उसे revenue expenditure नहीं मानते है ठीक है तो अगर इस तरीके से आपके कोई जैसे अगर गलती करे तो उसे हम कहते है error of principle ठीक है अच्छा ये बताइए सभी लोग कि revenue expenditure कहा जाता है और capital expenditure कहा जाता है किसी भी चीज़ को अगर हम revenue expenditure माने या किसी चीज़ को capital expenditure माने उसमें क्या फरक होता है revenue expenditure कहां जाता है और capital expenditure कहां जाता है तभी हम समझभाएंगे कि ये actual में गलती क्या हो रही है yes revenue expenditure profit and loss में जाता है और capital expenditure balance sheet में जाता है revenue expenditure will go into profit and loss and capital expenditure will go into balance sheet ठीक है yes revenue expenditure will be shown in profit and loss and capital expenditure will be shown in balance sheet ठीक है तो अगर हम revenue वाले को capital मान ले या फिर capital वाले को revenue मान ले तो obviously अगर हम revenue वाले को capital मान ले या capital वाले को revenue मान ले तो उससे obviously फिर जो हमारे accounts है वो affect होंगे हमारा profit जादा या कम हो सकता है, balance sheet की figures जादा या कम हो सकती है तो हम लोग को बहुत ध्यान देना पड़ता है कि हम लोग जो भी recording कर रहे हैं उसमें सही principle का follow करें similarly हम किसी capital receipt को हो सकता है revenue receipt के तौर पे मान ले जैसे हमने का कि हमने loan लिया हम ले loan लिया तो loan लेना एक capital receipt है या revenue receipt है बताईए loan लेना एक capital receipt है या एक revenue receipt है क्या ये आपके revenue income से जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ है loan लेना एक capital receipt है या revenue receipt है loan लेना एक capital receipt है ये आपके revenue से जुड़ा हुआ नहीं है yes okay liability side में जाएगा ये वैसा ही fresh capital introduce करना एक capital receipt है लेकिन अगर हम कहीं कि आपको interest मिला, आपको interest मिला या आपने interest दिया तो यह revenue receipt है या फिर revenue expenditure है, ठीक है? So, चलो, तो आप लोग समझ रहे होगे कि error of principle में कैसी गलती की जा सकती है, सभी लोग बताईए क्या error of principle clear है? किसी को error of principle में doubt है? कैसी गलती की जा सकती है? क्लासिफाई किया गया as clerical errors, error of principle and clerical errors, error of principle हमने आपको बता दिया और जो दूसरे सभी type of errors हैं, उनको clerical errors, उनको clerical errors नाम दिया गया, clerical errors का मतलब क्या? देखो, error of principle एक clerical error नहीं है, clerk का काम क्या हो गया? क्लर के एक lowest level पे आ गया, उसका काम है केवल चीज़ों को लिखना, सही तरीके से सही किताब में लिख देना, और उसके उपर ने सही logic लगाया गया है कि नहीं लगाया गया है, capital है या revenue है, ये किसी clerk की knowledge की बात नहीं है, clerk का काम है केवल आपने उसको सही किताब में लिखा या नहीं लिखा ये लिखना, अब उसको capital expenditure मानना था है, revenue expenditure मानना था, ये clerical काम नहीं है, तो error of principle एक अलग division हो गया, और इसके अलावा जितने भी errors हैं, उनको clerical error कहा जाता है, ठीक है, तो error of principle अलग है, clerical errors अलग है, clerical errors के अंदर में ही ये तीनो errors आते हैं, तो आप हाला कि कभी भी classification clerical error नहीं देखेंगे, क्लेरिकल error में तीनों आते हैं, अलग कौन है, errors of principle, clerical error में तीन errors हैं, एक है error of omission, दूसरा है error of commission, और तीसरा है compensating error, अब देखो, इसके अंदर में, आप omission और compensating बहुत असानी से समझ जाएंगे, commission आपको पकड़ने में थोड़ा time लगेगा, हाला कि थोड़ी practice के बाद आप वो भी समझ जाएंगे, my guarantee, लेकिन, अगर आप omission और compensating बड़ी असानी से पकड़ पा रहे हैं, error of principle, हम लोग बड़ी असानी से catch कर पा रहे हैं, तो जो बचा रह जाएगा, वो obviously error of commission हो जाएगा, एक बार number की बात, कि भाई, एक तीन हमने आसानी से पकड़ लिया, जो बचा रहे गया, वो automatically error of commission हो गया, हाला कि error of commission भी आपको सिखा देंगे, बट ये तरीका भी आप follow करेंगे, जब हम लोग आगे, mcqs करने वाले होंगे तब, तो error of omission, error of omission देखे, दो तरीके से हो सकता है, एक हो सकता है partial omission, एक हो सकता है full omission, omission का मतलब क्या, छूड गया, अब हमने क्या चीज़ छोड़ दी, हो सकता है, हमने उसको लिखा ही नहीं, books of accounts में, पूरी की पूरी entry ही नहीं लिखी, हमें 5000 रुपया receive हुआ from RAM, cash to RAM करना था, बढ़ हमने किया ही नहीं, उसको receive ही नहीं किया, हमने और लिखा ही नहीं, sorry, उसको लिखा ही नहीं, नोटी नहीं किया, तो this is full omission, ठेक है, दूसरा हो सकता है partial omission, कि हमने cash book में तो लिख दिया था, लेकिन जब हमको RAM की account में, RAM के ledger में इसको लिखना था, तो हमने नहीं लिखा, तो this is called as partial omission, तो एक full omission हो सकता है, या एक partial omission हो सकता है, इसमें गलती clerk किये, तो इसमें हमनों clerical error भी कहते हैं, ठीक है, तो omission का मितलब क्या छूड़ गया, या तो लिखना छूड़ गया, या तो उसको post करना चूड़ गया, ठीक है, कोई सी भी गलती इसके अंदर में हो सकती है, तो it may be complete omission, पुरी तरीके से नहीं लिखा, या partial omission, हमने उसको post करना था, तो सही तरीके से post नहीं किया, ठीक है, अगर post नहीं किया, किसी एक account में, तो एक में तो सही होगा, दूसरे वाले में गलत होगा, this is error of omission, next है, error of commission, error of commission क्या होता है, इसके बारे में समझते हैं, इसको generally, आप amount words से relate कर सकते हैं, जब भी आप कोई गलत amount लिख देते हैं, या फिर आप गलत account में लिख देते हैं, या फिर आप गलत side में लिख देते हैं, अगर आप जो भी गलती करें, say for example, आपने यहां पर देखे एक बार के ध्यान से, कौन-कौन सी चीज़ है, wrong account में लिख दिया, मतलब लिखना था राम में आपने लिख दिया शाम में, या फिर लिखना था sales में आपने लिख दिया, purchases में, आपने गलत side में लिख दिया, आपको discount received के credit side में लिखना था, आपने debit side में लिख दिया, या फिर आपने totaling गलत की, या फिर आपने balancing गलत की, मतलब amount के अंदर में भी कोई गलती है, तो इस तरीके के errors को भी हम लोग error of commission कहते हैं तो error of commission सबसे wide आपका case हो गया जिसके अंदर में धेर सारे तरह की गलती आ गई amount से जुड़ी भी गलती है, account से जुड़ी भी गलती है wrong site में posting, wrong totaling, wrong balancing हर एक तरह की गलती किसमें आ गई? error of commission यह सबसे wide variety है, मतलब इसमें सबसे ज़्यादा चीज़ें आ गई इसे हम लोग कह रहे है, error of commission और last क्या है, last है आपका compensating errors compensating error को आप ध्यान से अब समझें हम लोग कई बार क्या समझ लेते हैं, students को हमने क्या देखा interpret करते हुए, हम लोग का मतलब आप लोग हुआ, ठीक है तो compensating errors के अंदर में हम लोग क्या समझ लेते हैं कि ऐसे error जिनसे trial balance effect नहीं होगा, नहीं आपको अगर compensating error पहचानना है, तो आपको जो सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि दो गलतियां दिखाई देनी चाहिए आपकी सवाल में, दो गलतियां होनी चाहिए एक तम catch कर लो, दो गलती होगी, तभी हम इसके बारे में सोचेंगे भी और जब दो गलतियां मिल करके एक सही बना दे, तो हम कहेंगे compensating error जैसे क्या, जैसे safe for example जैसे safe for example, हमको दो entry pass करनी थी, एक cash to sales cash debit to sales, 100 रुपे, 100 रुपे और दूसरा purchases to cash, और दूसरा purchases to cash पचास, पचास, अब हमने क्या किया, हमने यहाँ पे entry pass कर दी, यह correct entry हमको pass करनी थी, यह entry हमको pass करनी थी, बट इसकी जगा हमने क्या pass कर रखा है, हमने कर दिया है cash to sales, हमने कर दिया है cash to sales, कितने रुपे, 120, 120 और इसके बाद हमने क्या कर दिया, हमने यहाँ पे कर दिया, purchases to cash, purchases to cash, 30, 30, अब हो सकता है, कि आप कहें, कि सर इसके अंदर में यह गलतियां ठीक कैसे हो गई, देखो आप हमारे पास में दो entries थी, एक में debit था 100 का, दूसरे में debit था 50 का, total मिला करके कितना था 150, यहाँ पे debit था 120 का, यहाँ पे debit था 30 का, total मिला करके यह भी कितना हो गया, 150, यहाँ पे credit 150, यहाँ पे भी credit 150, तो आप कहेंगे सर इसमें compensate क्या हुआ, बस debit और credit ही तो बराबर हो गया, तो यही तो हम भी कह रहे हैं, compensating error में ठीक क्या होता है, बस debit और credit बराबर हो जाता है, जिससे अपना trial balance agree कर जाएगा, trial balance में आपको फरक नहीं दिखाई देगा, लेकिन अगर आपको trial balance में फरक दिखाई दे रहा है, या अगर आपकी इस तरीके से गलती हैं ठीक नहीं है, तो that will not be called as compensating error, ठीक है, अब इसको ध्यान से समझेगा, ध्यान से समझेगा, अगर हम सिर्फ इतना बताते, प्लीज फोकस, अगर हम सिर्फ इतना बताते, कि 100 के amount को 120 का लिख दिया, तो ये भी तो इक error है, और इस error से भी trial balance effect नहीं होगा, क्योंकि 100 की जगा 120 लिख दिया, तो दोनों तरफ 120 हो गया, तो कोई भी दिक्कत नहीं है, it will match, लेकिन, देखो हमने दो गलतियां की, और दोनों गलतियों को सुधारने के लिए, आपस में हमने इसको cut off कर दिया, मतलब, यहाँ पे जो total effect था, वही effect हमने यहाँ पर भी ला दिया, तो इस तरीके के errors को हम लोग कहते हैं, compensating error, तो इसलिए हम आप से कह रहेते हैं, कि इसको पहचानने के लिए, आपको यह देखना होगा, आपके सवाल में दो mistakes दी होगी, और फिर देखना होगा, कि दोनों का effect trial balance के पर न पड़े, आए देखते हैं, if the effect of error committed cancel out, the errors will be called compensating error, the trial balance will agree, suppose an amount of rupees 10 received from A, is not credited to his account, and the total of sales book is rupees 10 in excess, हमको 10 रुपय A से मिला था, तो हमको A को credit करना था 10 रुपय से, तो credit 10 रुपय का होना चाहिए था, लेकिन हमने नहीं किया, उसकी जगा हमने sales account को 10 रुपय बढ़ा करके जोन लिया, तो in that case क्या हुआ, कि A आज भी गलत है, 10 रुपय से credit होना चाहिए था, नहीं किया, sales book हमने 10 रुपय से बढ़ा के कर दिया, तो sales book भी 10 रुपय से गलत है, लेकिन एक तरफ 10 रुपय का credit नहीं किया, कम किया, एक तरफ 10 रुपय का credit जादा कर दिया, आपस में error cancel out हो गए, तो हमारा trial balance agree कर जाएगा, तो इस तरीके के error को हम कह सकते है, compensating error, ऐसे errors जो आपस में मिल करके trial balance match करा देंगे, हाला कि error फिर भी है, ये अपने 4 forms of error हो गए, जैसे कि आपसे कह रहे थे कि error of principle, omission और compensating error पहचानना बहुत असान है, बचे भी जितने भी हैं, आप मान सकते हैं कि there are error of commission, अब इसके उपर हमारा पास में धेर सारे questions हैं, थोड़ी बहुत और discussion हैं, फिर धेर सारे questions हैं, पहले बताओ इतना clear है क्या, यहां तक की discussion में कोई doubt है, questions practice करेंगे तो और अच्छा लगेगा आपको, आपको फिर लगेगा खिर जहां आप ये काम आ रहा है, बट फिलहाल तक की explanation में कोई doubt हो, तो बताइए, error of omission एक बार फिर से समझा दे, compensating एक बार फिर से बता दे, ठीक है, error of omission के बारे में समझते हैं, जैसे say for example, हमने sales किया और हमने sales recording नहीं किया, हमने sales किया और हमने sales recording नहीं किया, हमने आपसे cash receive किया, और cash को recording नहीं किया, तो अगर हमने किसी भी entry को record ही नहीं किया तो इससे हम कहते हैं full omission मतलब उसका कहीं हिसाब किताब आपको नजर ही नहीं आएगा full omission और एक होता है partial omission उसके अंदर में क्या होता है कि हमने आप से मिला हुआ cash record किया ठीक है लेकिन उसको आपके account में post नहीं किया तो cash account में cash book में तो दिखाई देगा बट आपकी account में वो पैसा दिखाई नहीं देगा तो that will be called as partial omission ये दो तरीके के omissions हो सकते हैं record ही नहीं किया या हमने उसको post करना था post नहीं किया तो that will be called as error of omission फिर इसके बाद compensating errors के लिए हमसे पूछा गया तो compensating error में क्या होता है दो गलतियां करते हैं लेकिन दोनों गलतियों का trial balance के ओपर effect same हो जाता है जैसे say for example हमने आपसे कहा कि हमने जो purchase book है उसका total 10 रुपे से जादा जोड़ दिया तो debit 10 रुपे से जादा आ गया totaling करते हैं वक्त purchase book का जब purchase book का total करते हैं तो हमको मिलता है purchase account तो जब totaling की हमने purchase book की तो उससे हमको जो मिला purchase book के total और cash वाला भी देखना होगा चलो हमने purchase account का जो totaling किया उसको हमने 10 रुपे से जादा कर दिया ठीक है तो purchase account की totaling आ रही थी 900 हमने जोड़ करके कर दिया 910 तो 10 रुपे से debit जादा हो गया लेकिन यही same गलती हमने sales में भी कर दी sales की भी totaling हमने 10 रुपे से जादा कर द तो 10 रुपे का debit जादा हो गया गलती से लेकिन दूसरी तरफ 10 रुपे का credit भी जादा हमने गलती से जोड़ दिया तो दो गलतीया आपस में मिलकर के cancel out हो गई है तो जो आपका trial balance है वो agree कर गया हला कि आज भी debit गलत है आज भी credit गलत है purchase book में आज भी गलती है sales book में आज भ कि आपका trial balance आज भी debit or credit match कर जाएगा बस इसलिए इसका नाम में compensating error है clear है यह बाकि हम लोग इसको examples के थुरू भी समझेंगे चलिए आए एक exercise career के आए पहले question number one करते है और इसमें हम लोग classify करना सीखने है कि कौन सा error of omission है कौन सा error of commission है कौन सा compensating error है और कौन सा error of principle है start करते हैं सबसे पहले सभी लोग एकदम इस बार actively participate करें और सभी लोग जवाबते हैं जो भी हम आपसे पूछेंगे वो number one purchased goods from भारत द्वाज on credit of rupees 600 600 रुपे का खरीदा but were recorded in the purchase book as rupees 6000 6000 रुपे का record कर दिया हमने बताइए ये कौन सा error है amount हमने गलत record कर दिया है ये कौन सा error है this is b error of commission ठीक है आप a b c d करकी भी जवाब दे सकते हैं a is omission b is commission c compensating e error of principle ठीक है सभी का जवाब आया error of commission बिल्कुल सही है यहाँ पर आपने एक term पकड़ा होगा amount amount की गलती है ठीक है तो ये क्या हो गया error of commission number two amount paid for proprietor's life insurance proprietor का जो life insurance हम लोग pay करते हैं कोई बताएगा इसकी entry क्या होती है जो proprietor का life insurance pay करते हैं उसकी entry क्या होती है proprietor का life insurance की entry क्या होती है proprietor के life insurance की entry क्या होती है क्या होती है जब life insurance pay करते हैं तो life insurance एक personal expense है इसलिए हम लोग drawing account को debit करते हैं drawing account को debit करने के बजाए इन्होंने general expense account को debit कर दिया अब आप बताईए कि यह कौन सा error है डी डी error of principle ठीक है आपको मालूम ही यह error of principle क्यों है यह error of principle है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया शानदार आपको मालूम error of principle क्यों है क्योंकि इन्होंने business entity concept को नहीं समझा यह business entity concept को नहीं समझ पा रहे है कि business और उसका owner है वो अलग-लग entities है शाब बाश बहुत बढ़िया पॉइंट नमबर 3 goods amounting to rupees 2000 have been returned to chakravarti but no entry has been made in the books यह एकदम असान है हाँ सबसे असान a error of permission a error of permission ठीक है number 4 number 4 सभी को आ रहा है number 4 an excess debit of rupees 4500 has been made in the account of x whereas wise account has been credited by rupees 5000 instead of rupees 500 साड़े चार हजार रुपे से जादा debit कर दिये और जो credit करना था पांच पांसो से इंस्टेड ऑफ पांसो से करना था लेकिन कर कितने से दिये 5000 से अब बताओ यह कैसा एरर है सभी लोग बताईगे कैसा एरर है यह आपका सबने जवाब दिया compensating कुछ लोग नहीं सबने जवाब दिया कई लोग ने जवाब दिया B error of commission कुछ लोगों ने जवाब दिया compensating ठीक है सुनिए यहाँ पर हम कह सकते हैं amount की गलती तो है बट आप साथी साथ में देखिएगा ये दो गलतियां है पकड़ो हमने एकदम पकड़ने का सही तरीका आपको बताया है दो गलतियां है और दोनों गलतियां आपस में एक दूसरे के effect को cancel कर रही है कैसे एक तरफ debit जादा कर दिये X के अंदर 4500 रुपय का debit जादा कर दिये और 500 की चीज़ को 5000 लिख दिये तो credit जादा कर दिये 4500 से तो debit भी जादा हो गया 4500 से credit भी जादा हो गया 4500 से तो आपस में ये दोनों cancel हो गया trial balance आपस में match कर जाएगा तो हम कहींगे it is compensating errors this is compensating errors this was easy to catch आपको दिखना चाहिए था दो error है और दोनों का debit और credit का effect आपस में match कर रहा है this is compensating errors चलो next try goods sold to Suresh for rupees 650 were recorded as rupees 560 in the sales book बिल्कुल असान commission commission yes बिल्कुल सही बिल्कुल सही सबका सही है सबका सही है शिखा, अमन, कनिश्का and खुशी, वर्षा, साक्षी everybody has answered it correctly next typewriter purchase किये office के लिए और debit कहा कर दिये purchase account में बहिए typewriter खरीदे है तो typewriter debit करेंगे न typewriter एक fixed asset है purchase है सोड़ी है तो कौन सा error है yes, this is error of principle error of principle error of principle yes, this is again error of principle और last देखना goods for rupees 500 have been taken by the proprietor for his personal use for which no entry has been passed in the books उसके लिए entry pass करनी चाहिए थी लेकिन कोई भी entry हमने पास की ही नहीं है तो yes, this is commission okay, very good सबका सही जवाब है चलो तो यह आ रहा है यह आ रहा है हम लोगो अब हम लोग यह catch करना सीखते है कि कौन सी ऐसी गलतियां है जो trial balance को fit करती है और कौन सी ऐसी गलतियां है जो trial balance को fit नहीं करती है again हमको MCQ में आता है कि which of the following will affect trial balance या which of the following will not affect trial balance देखो एक ऐसी गलती है जो हम लोगो ने उप़र types पढ़े उसमें से एक ऐसी गलती है जो कि कभी भी आपके trial balance को affect नहीं करेगा impact कह सकते हैं दो ऐसी गलतियां है जो कि trial balance को affect नहीं करती है इसका कोई भी effect trial balance के उपर नहीं पढ़ता है कौन से यसी दो गलतियां थी जिनका effect trial balance के उपर नहीं पढ़ता है बताओ हमने दो ऐसी mistakes के बारे में बताया जिनका effect trial balance के उपर नहीं पढ़ता है सबसे पहले तो compensating errors सबसे पहले तो compensating errors compensating वाले इनका कोई भी effect इनका कोई भी effect trial balance के उपर नहीं पढ़ता है no effect in trial balance these are compensating errors compensating वाले ठीक है चलो इसके अलावा एक जवाब आया यह भी compensating का ही मिली एक जवाब आ रहा है इसके अलावा आप यह सोचो error of principle का भी क्या effect पढ़ेगा आखिर देखो trial balance तभी टाइली नहीं करता है जब debit और credit सही सही न लिखा जाए trial balance तभी टाइली नहीं करता है जब debit और credit बराबर बराबर न लिखा जाए मतलब हमने debit ज़ादा लिख दिया credit कम लिख दिया या पर credit ज़ादा लिख दिया debit कम लिख दिया या posting के अंदर में गलती कर दी debit या credit हमने सही तरीके से दोनों सही amount को follow नहीं किया मतलब dual aspect हम जहाँ पर follow नहीं कर रहे है debit और credit जहां भी हम बराबर बराबर नहीं कर रहे हैं वहाँ पर हमें दिक्कत आएगी तो error of principle में तो ऐसी कोई गलती नहीं होती थी गलती तो यह होती थी कि हम revenue वाले को capital मान लेते थे या capital वाले को revenue मानते थे लेकिन debit और credit तो दुनों का बराबर बराबर ही करते थे वह जितना debit करते थे उतना ही credit करते थे उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं थी तो trial balance क्यों नहीं आगरी करेगा trial balance में तो बस debit credit को मिला के देखते हैं तो error of principle में भी trial balance के उपर कभी भी कोई effect नहीं पड़ेगा इन दो चीजों का कोई भी effect trial balance के उपर नहीं पड़ता और third है उसके बारे में भी हम आपको बताते हैं जिसका कभी भी trial balance के उपर कोई effect नहीं पड़ता वो है full omission हमने किसी entry को पूरा तरीके से लिखा ही नहीं एकदम note ही नहीं किया उसको हमने तो भई न तो debit किया न तो credit किया कुछ हुआ ही नहीं तो trial balance के उपर उसका कोई भी effect नहीं होगा तो complete या full omission का भी कोई effect हमारे trial balance के उपर नहीं होता है बोलो भई clear सारे के सारे जवाब देंगे clear एकदम बड़ियां से समझ में आया की नहीं आया ये चीज़ कौन से इसी चीज़ है जिनका trial balance के पर कोई effect नहीं पड़ता है compensating और error of principle और full omission तो किनका effect होता है किनका effect होता है जो partial omission होते है जो partial omissions होते हैं उनका effect होता है जो error of commission होते हैं उसके अंदर भी देखे कुछ errors error of commission में भी कुछ का effect नहीं होता है और कुछ का effect हותा है कौन से अर्स error of commission ने जिनका effect नहीं होता है जैसे अगर हमने wrong account में posting किया but on the correct side हमको RAM के खाते में credit करना था हमने SIAAM के खाते में credit कर दिया हमको purchase में debit करना था हमने cash में debit कर दिया debit तो कर दिया न सही जगा पर तो जब साइड की गलती नहीं है debit credit की गलती नहीं है तब तक कोई दिक्कत नहीं है, मतलब अगर हमने कहा कि there is wrong account, but correct side, there is wrong account, but correct side, कि जो posting है, तो इस गलती से भी trial balance के उपर कोई effect नहीं पड़ेगा, बट अगर हमने wrong side में posting किया, या फिर अगर हमने wrong totaling किया, wrong totaling में आपको दो चीज़े मिलेंगी, एक overcast और एक undercast, overcast मतलब जादा जोल लिया, undercast मतलब कम जोल लिया, तो जब किसी एक book को हम overcast या undercast करते हैं, जैसे cash book को हमने overcast कर दिया, या फिर sales book को overcast कर दिया, तो उससे फिर हमारे जो कोई एक particular account है, उसके उपर effect आता है, तो हम कहेंगे कि उसका भी effect trial balance के उपर आएगा, अब इस चीज़ को आप फटा-फट note कर लिजे, ताकि अब इसक इस चीज़ को आप फटा-फट note कर लिजे, ताकि इसके precautions हम लोग कर सके, कर लिया नोट, चला, note हो गया, चीज़, अब हम लोग इसके उपर भी questions को देखते है, टेखे, question number two, question number two, which of the following will affect, which of the following will affect the trial balance, the total of sales book has not been posted to the sales account, rupees 1000 paid as installation charge of a new machine has been debited to repairs account, this is error of principle, हम को debit करना था, मशीन में हमने debit कर दिया, अब लेकिन debit तो किया है, goods costing rupees 4000, taken by the preparator for personal use, has been debited to debtor's account, again, this is, this is, an error of, this is an error of, we can say commission, it has been posted to the wrong account, या इसे हम error of principle भी कह सकते है, but again, this is not going to affect the trial balance, और फोर्त वाला, rupees 1000 paid for repairs to building, have been debited to building's account, again, this is error of principle, so, only thing which is going to affect is, first, A, ठीक है, चलो, सब का साइए, question number 3, which of the following is not an error of commission, इसमें से कौन सा एक error of commission नहीं है, sales of rupees 560, not recorded in the books at all, rent paid to landlord, was posted to landlord's account, is not an error, आप से पूछ रहे हैं, यह ध्यान दीजेगा, मतलब इसमें से 3 error of commission होंगे, और कोई एक होगा, जो कि error of commission नहीं होगा, purchase of rupees 480, was wrongly posted to sales account, instead of creating sham, another creator sham was being created, and the correct answer is A, yes, okay, very good, ठीक है, सभी सही जो आप दे रहे हैं, तो अब हम लोग identify करना सीख चुके हैं, question number 4, which of the following error will not affect the trial balance, wrong balancing of an account, wrong totaling of an account, omission of an account from the trial balance, and writing the amount in the wrong account, but on the correct side, will not affect the trial balance, wrong balancing, wrong totaling, omission, या राइट आमांट in the wrong account, but on the correct side, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तुम समझ गया रहा है, बस ठीक है, ठीक है, समझ गया है, very good, कोई बड़ी बात नहीं है, easy है, उमको मालो में आपको कर सकते हैं, कोई पूक्श है रपूरवा, struck सकते हिट लेटा – नहीं आपूरवा, okay, very good. रूपी में रहीं नह nouveaux रेटाइब क्या रेटा है, रुम साहूरव अपूरवा इस एठादी पूरवा, it is an error of, it is an error of, please, okay, very good, है, टीक है, it is not A, it is C, commission, ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. Question number six, question number six, which of the following is the error of principle, the purchase book was overcast by rupees 500, credit sales to Arjun, rupees 700 recorded as purchased from Arjun, goods returned to Charu, posted to Chinu, and wages paid for installation, ठीक है, बहुत आसान है, question number seven, question number seven, सभी लोग भई, question number seven, बताओ, ऐसा सवाल भी आपके test में, entrance test में आता है, question number seven, आपके entrance test में आता है, a machine is purchased for rupees 10,000, was wrongly recorded in the purchase account, machine is purchased for rupees 10,000, was wrongly recorded in the purchase account, 10,000 रुपे की purchase किये है हमने machinery, और इसको purchase account में हमने record कर दिया है, तो due to this error, what will happen, yes, okay, okay, ठीक है, trial balance will not show any difference, very good, because हमको debit करना था, किसको, machine को, हमने record कहां कर दिया, purchases account में, हम इसे error of principle कह सकते हैं, और इसकी वज़े से, trial balance will not show any difference, एक debit के जगे, दूसरे debit होगे है, बट debit तो हुआ है, यह बताना, goods purchased from A for rupees 10,000, has been passed through sales book, the error will result in, सभी लोग यह बताईए, A से हमने purchase किया 10,000 के goods, और इसको हमने sales book से pass कर दिया, the error will result in, increase in gross profit, decrease in gross profit, no effect on gross profit, either A or B, इसका correct answer है, राहूल ने भी सही बताया है, मानस्वी ने सही बताया है, शिखा, उमने, कनिश्का, ठीक है, आप लोग सही जवाब दे रहे हैं, आप लोग सही जवाब दे रहे हैं, it is A, अब क्या हमको कोई ये बता सकता है, ठीक, बस समझ गए, अब ये बताओ तो हम जाने, कि इसमें कितने amount का difference आएगा, gross profit increase हो जाएगा, ठीक है, बताओ gross profit कितने से increase हो जाएगा, gross profit कितने से increase हो जाएगा, बताओ, बोलो भी, 20,000, 20,000, 20,000, ठीक है, क्या करना था हमको debit, क्या कर दिये हम credit, debit क्यों करना था, purchase में debit करते हैं, credit क्यों कर दिया, sales में credit किया जाता है, तो हमको debit के जगा करेट कर दिया, इसका मितलब हम profit 10 से, नहीं 20 से हमने बढ़ा दिया, क्योंकि expense 10 कम कर दिया, sales दिया, तो फिर total difference कितने का हो गया, 20 का हो गया, तो it will increase the gross profit by rupees कितना, it will increase the gross profit by rupees 20,000, Q9, Q9, if a purchase return of rupees 1000, has been wrongly posted to the debit of sales return account, purchase return कितने रुपे का किया था, एक हजार का, लेकिन इसको कहां post कर दिया, debit of sales return, sales return के debit side पे हमने, इसको post कर दिया, but has been correctly entered in the supplier's account, तो देखना क्या हुआ, हमने purchase return कर दिया था, और sales return के debit पे लिख दिये, तो पहली बात तो जब sales return में लिखना नहीं था, इसको लिखना कहां था, इसको लिखना था, purchase return में, but has been correctly entered in the supplier's account, supplier के account में इसको correctly enter कर दिया गया है, तो गलती कहां पर है, गलती supplier वाले खाते में नहीं है, गलती purchase return और sales return वाले में ही है, तो अब बताओ, इसकी वज़े से क्या होगा, अराम से, अराम से पढ़ लीजे, बट सही जवाब दीजे, देखो जब purchase return होता है, तो हम supplier को रिटर्न करते हैं समान, तो supplier के खाते में कोई गलती नहीं नहीं ने सही सही बता दिया, अब पहले purchase return की जो entry होती है, उसके बारे में सीखें, कि वो क्या होता है, supplier debit to purchase return, तो हमको purchase return को credit करना था, बट जब हम posting करने गए, तो हमने sales return को debit कर दिया, अब आप शायद इसको कर पाएंगे, एक अंसर आया, D, D, C, रोष्णी इस सेइंग C, अमन D, साक्षी D, कनिश्का C, उमने C, मानसी C, अमन C, खुशी A, देखो, खुशी पहले तो आप यह समझो, कि जब हम wrong side में posting करते हैं, तो double amount की ही गलती होती है, तो debit की जगा credit हुआ है, या credit की जगा debit हुआ है, ऐसी कोई गलती है, तो आपको double amount की गलती दिखाई देगी, मतलब 1000 उपए की नहीं, यह 2000 की गलती होगी, क्योंकि wrong side में posting हुआ है, अब यह 1000 रुपए से हमको बताओ, actual में सब, हमको लगता है confusion C और D में है, तो अब सभी लोग सुनिए, हमको क्या करना था, हमने actually में किया था purchase return, और actual में purchase return के entry क्या होती है, it is supplier debit to purchase return, मतलब हम लोग purchase return को credit करते हैं, लेकिन credit करने की जगा, देखो हमने क्या कर दिया है, इसको debit कर दिया है, credit करने की जगा debit कर दिया है, तो debit न ज़्यादा होगा, अगर credit करने की जगा debit कर दिया है, तो debit न ज़्यादा हो गया, तो कितने से ज़्यादा debit हो गया? हजार की जगा, दो हजार से हो गया. क्योंकि एक तो हजार credit कम हो गया, जो करना था वो किया नहीं, और हजार से debit ज़्यादा कर दिया. तो दो हजार रुपे से debit ज़्यादा हो गया. वापस से हमको purchase return में post करना था, सेल्स रिटर्न में कर दिये. purchase return को credit करते थे, sales return को debit कर दिये. तो sales return को debit कर दिये, तो दोगने amount से उसका फरक पड़ जाएगा. debit will become more by 2000. answer is C. The debit of trial balance will be rupees 2000 more than the credit side. वो लो clear? जितने भी लोग D लिख रहे थे, अब पहले वो बताएं. C कई लोगों ने सही जवाब दिया था, और जितने लोग D लिख रहे थे, लोग बताएं कि क्या ये clear है. supplier account means here. देखे, हम purchases किसे करते हैं, जो हमको supply करता है. तो हम किसी ने किसी businessman से ही समान करीचते होंगे, तो उसको हम लोग नाम देते हैं supplier. जिससे जब purchase करते हैं, तो क्या entry होती है? purchase account debit to supplier account. ठीक है? supplier वो जिसे हम समान खरीचते हैं. तो purchase return करते हैं, तो क्या होता है? supplier debit to purchase return. लेकिन to purchase return में post करने की जगा, हमने sales return में कर दिया, तो credit करने की जगा debit कर दिया. तो जो गलती है, वो क्या है? कि debit हो गया है दो गुने amount से. ठीक है? मतलब debit में ज़्यादा हो जाएगा, दो गुने amount से, दो हजारों पैसे. अब कोई doubt नहीं है? अब कोई doubt नहीं है? आपनी doubt पूछा था, मानसी आपको clear हो गया है? पर Question Number 10. If the amount is posted in the wrong account or it is written on the wrong side of account, it is called as error of, very simple, it is error of commission. Okay, very good. अब students बाकी के जितने भी questions है जो आपके book में दिये वे हैं यह हम आपके लिए छोड़ रहे हैं कि आप इसको try कर ली जाए ओके very good आप लोग को अब try करने आ गया है बाकी के sheet में जितने भी questions हैं यह हम आप लोगों के लिए छोड़ रहे हैं यह चीज़ आपको बता दें कि जब भी trial balance जिन भी errors में trial balance agree नहीं करता है उन सभी errors में हम लोग suspense account open करते हैं ठीक है अब इसके बारे में प्लस कुछ आपके दो थीन और subjective questions भी हम आपको करवाएंगे ताकि एक conceptual clarity भी हो कि नहीं आपको आता है आपका task देखे यह है कि आप next class से पहले एक बार इस topic को थोड़ा पढ़ करके आईएगा और जो entries होती थी rectification वाली उनको पढ़के आईएगा आपको मालूम है कि entrance examination में पूरा rectification आपको नहीं पढ़ा सकते कि हम आपको वो जो subjective वाले questions से वो solve करना सिखा है लेकिन MCQ point of view से जतना important था हमने आपको सिखा दिया फिर हम चाहेंगे कि आपको थोड़े बहुत और भी questions आते हो तो हम आपके साथ में 2-3 subjective questions solve करेंगे आप लोग इसको please revise करके आई अपनी class 11th की book से ठेक है और अगर नहीं हो समय आपके पास में available because lockdown है तो कोई दिक्कत हो गई तो आप download कर लें कोई भी soft copy जैसे NCRT वगर अविलेबल हो जाती है लेकिन कुछ न कुछ आप revise करके फिर कल की class के लिए आप तयार रहें कल की class से हम लोग इस topic को finish करेंगे और एक नया topic भी in fact start करेंगे which is BRS bank reconciliation statement एक और चीज हम आपसे कहना चाहेंगे इसके questions हम आपको बता हैं बी एचु में आने वाले जितने भी past exam questions है बीकॉम के paper के उनको हम आपके साथ में practice करवाएंगे उनको हम एक अलग section में practice करवाएंगे हम कुछ live sessions लेतने हैं और YouTube as well आप मैंसे करते भी होंगे तो उसकी date in fact हम आपको अभी बता देंगे आप मेरे channel से भी उसको देख सकते हैं but I think हमने एक test Monday को announce किया है एक test हमने देखें 20 अप्रेल को आज 17 अप्रेल है 20 अप्रेल को हमने rectification यह सर कल भी है एक on 17 नहीं कल कोई ऐसा नहीं है यह देखें एक accounts का एक mcq test होता है जो कि हम YouTube पर live लेते हैं सभी के साथ में तो इसके अंदर मैं आपके साथ में कुछ और extra questions के साथ में आएंगे आपके timing हमने 17 इसलिए रखी थी कि 17 से पोहने 12 लगबद हम आपके class लेने का target रखते हैं और इसके बाद 12 बजे से हम कभी कदार almost कई दिन हमने भी लिया भी और आगे भी लेंगे तो हम आपके साथ में कुछ live sessions के अंदर में questions को discuss किया करेंगे जिसके अंदर में हम bhu become के past exam questions को भी लेकर के आएंगे तो उसके अंदर में आप rectification of errors 20 तारीक को 21 तारीक को BRS और 23 तारीक को final account से जुड़े वे questions को solve कर सकते हैं तो हम आपको आज rectification और कल BRS इसलिए पढ़ा रहे हैं कि जब हम आपका ये mcq test लेंगे 20 तारीक को 21 तारीक को 12 बजे YouTube पे live तो आप at least पहले से इन topics को पढ़कर के तयार हो हम आपके साथ और लेड़ी questions तो discuss करी लेते हैं आपको sheet भी हमने provide करा रखी है बट इस medium से भी हम लोग अपने test को organize करते रहेंगे ठीक है कि आप आएए वहाँ पे और एक बार चेक करिए कि जो और extra questions हम put forward कर रहे हैं वो आप कर पा रहे हैं कि नहीं आप बाकी students से obviously आगे रहेंगे क्योंकि आपने already उसको पढ़ लिया है अच्छा in fact आज भी हम आपको बताएं एक बार अगर आज आप देखना चाहें तो आज भी 12 बजे जो आपके economics का chapter है supply जो आपके economics का chapter है supply उसके हम MCQs को discuss करने वाले हैं आज 12 बजे ठीक है तो आज भी in fact अपनी discussion होगी ठीक है आपके साथ discuss करते हैं in the class कुछ और questions से में in sessions में भी discuss करेंगे ठीक है तो थांक यू वरी मच आज की class थोड़ी जिल्दी end हो गई जो topic planned था थोड़ा timely complete हो गया आप लोग ने जिल्दी इसको grab कर लिया बचे वे questions समझाएंगे कि आप खुछ से उसको practice करें खूब महनत करिए पढ़ते रहिए और अपने आपको इस काबिल बनाईए कि आप एक अची seat एक अची college में अपने लिए secure कर सकें at the same time ये lockdown का period है enjoy भी करिए अपने family के साथ में इतना अच्छा एक time spend कर सकते हैं वो करिये and do take very good care of yourself as well ठीक है थैंक यू very much friends बैप अच्छा वन मोर वेरी इंपोर्टन अनॉंस्मेंट प्लीज लिसन अभी जितने लोग live हैं वो सुनिए वन मोर वेरी इंपोर्टन अनॉंस्मेंट